राम राम सभी को welcome back to the channel. उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये है ऑल न्यू Renault की triber. इसके वेरिएंट की बात करें तो ये आर एक्स जेड वाला है मैनुअल Transmission petrol के अंदर। इस वेरिएंट के अंदर आपको मिलते हैं फाइव डिफरेंट कलर के ऑप्शन। आज जो मेरे साथ है इसका ब्राउन कलर है। कार के साथ मिलती है इस टाइप की आपको दो रिमोट कंट्रोल की की के अंदर इस साइड मिलता है Renault का लोगो और यहाँ मिल जाते हैं बटन जिसके अंदर लॉक और अनलॉक के लिए मिलते हैं। होल्ड कर रखें तो इसका बूट एक्सेस कर सकते हैं और यहाँ से डायरेक्ट लाइट चालू कर सकते हैं। कार का फ्रंट लुक कुछ ऐसा देखने मिलता है। वॉशर के लिए आपको यहाँ हुड पे देखने के लिए मिलता है। ऊपर साइड में आपको रूफ रेल मिल जाता है और यहाँ पे आपको एंटीना देखने के लिए मिलता है। फ्रंट से विंडशील्ड एरिया कुछ ऐसा देखने मिलता है। यहाँ पे आपको ग्रिल कुछ ऐसी देखने मिलती है। Renault का लोगो यहाँ देखने मिलता है। नंबर प्लेट के लिए प्लेसमेंट यहाँ मिलती है और टोइंग हुक के लिए आपको यहाँ मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं इसके डीआरएल की, तो आपको वो नीचे देखने मिलती है, ये आपको एलईडी मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके लाइट के सेटअप की, तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर मिलता है येलो लाइट के साथ में। ये आपको लो बीम के लिए मिलता है। हाई बीम के लिए यहाँ पे हेलोजन सेटअप मिलता है येलो लाइट के साथ में। इंडिकेटर लाइट आपको यहाँ देखने के लिए मिलती है, ये भी आपको हेलोजन सेटअप में मिलती है। कार का फ्रंट लुक कुछ ऐसा देखने को मिलता है और इस साइड से कार की प्रोफाइल कुछ ऐसे देखने मिलती है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं, रियर के अंदर आपको ड्रम ब्रेक मिलते हैं। 182 एम एम का यहाँ ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। इसके टायर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ मिलता है 185, 65 आर फिफ्टीन, फिफ्टीन इंच के आपको स्टील रिम मिलते हैं, बट जो व्हील कवर है ये आपको एलो व्हील के डिज़ाइन के अंदर मिलते हैं। इसके साइड ओ की बात करें तो ये इलेक्ट्रिक फोल्ड, इलेक्ट्रिक एडजस्ट हो जाते हैं और यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक का यूज़ करा गया है। इंडिकेटर लाइट यहाँ देखने के लिए मिलती है। क्रोम हैंडल आपको डोर के अंदर देखने के लिए मिलते हैं, यानी डोर हैंडल आपको क्रोम के अंदर मिल जाएंगे। फ्रंट डोर की बात करें तो ये इतना वाइड ओपन हो जाता है और रियर डोर की बात करें तो ये आपका इतना वाइड ओपन हो जाता है और यहाँ मिलता है आपको चाइल्ड लॉक लगाने के लिए और इधर मिलता है 40 लीटर का पेट्रोल का टैंक। इसकी रियर टेल लाइट की बात करें तो ये आपको हेलोजन सेटअप में मिलती है। इंडिकेटर लाइट भी हेलोजन सेटअप में और रिवर्स लाइट भी आपको हेलोजन सेटअप में मिलती है। यहाँ आपको triber लिखा हुआ मिल जाता है, Renault का लोगो यहाँ देखने मिलता है और यहाँ मिल जाता है आपको Renault लिखा हुआ। तीन पार्किंग सेंसर देखने के लिए मिल जाते हैं बैक साइड के अंदर और कैमरे की प्लेसमेंट आपको यहाँ देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे आपको वाइपर मिल जाता है, डिफोगर मिल जाता है, हाई स्टॉप लैंप यहाँ मिलता है और वॉशर यहाँ देखने को मिलता है। इसके रियर स्पेयर व्हील की बात करें वो आपको यहाँ देखने को मिलता है। इस पर रेड इंसर्ट मिल जाते हैं आपको, साथ साथ एक साइज छोटा देखने के लिए मिलता है। अगर इसका बूट ओपन करना है तो उसके लिए बटन आपको यहाँ मिल जाता है और यहाँ नंबर प्लेट की लाइट आपको हेलोजन सेटअप में मिलती है। स्पेस की बात करें तो यहाँ 84 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है अगर ये सारी सीटें अप होंगी। अगर डाउन होगी कुछ इस टाइप से तो आपको 300 टू 350 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा अगर ये लास्ट रो इसकी फोल्ड होगी तो, और मिडल वाली सीट फोल्ड होगी तो आपको 600 प्लस का बूट स्पेस मिल जाएगा। यहाँ पे स्प्लिट की बात करें तो लास्ट रो के अंदर 50-50 मिलता है और मिडल वाली के अंदर आपको मिलता है 60-40 का। यहाँ दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, इस टाइप से आप सीट फोल्ड कर सकते हैं। दो आपको सीट बेल्ट पॉइंट देखने के लिए मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील के लिए पाने वाने यहाँ देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्पेस की, तो लास्ट रो के अंदर मेरा माना जाए तो आप बच्चे बैठाएं ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर अडल्ट बैठाते हैं तो अडल्ट के अंदर फाइव सिक्स या फाइव फाइव ही उनकी हाइट होनी चाहिए, तो वो काफ़ी कंफर्टेबल बैठ पाएंगे। अगर मैं इसके अंदर बैठता हूँ तो मेरी हाइट फाइव इलेवन है, तो मुझे यहाँ थाई सपोर्ट अच्छा खासा मिल जाएगा, हेडरूम मुझे अच्छा खासा मिल जाएगा। नी रूम में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, बट ये सीट आगे रहेगी तो नी रूम भी मुझे ओके ओके मिल जाएगा। बट इसके अंदर मैं 300 से 400 किलोमीटर ही बैठ के जा सकता हूँ एडजस्टमेंट करके। अगर बच्चे होंगे तो वो ज़्यादा आराम से जा सकते हैं।
यहाँ पे आपको रियर के अंदर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट यहाँ देखने के लिए मिलता है और देख सकते हैं कुछ इस टाइप से आपको रूफ देखने के लिए मिलती है। इधर ग्रैब हैंडल और इधर भी आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है। तो इस टाइप से आप फोल्ड कर सकते हैं। फोल्ड करने का और बता देता हूँ कैसे करना है। इस लीवर को आपको ऊपर करना है, इस हिसाब से आप फोल्ड कर सकते हैं और यहाँ दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे कुछ इस टाइप से। तो ये अच्छी बात है। यहाँ से आपको पूरा पैक देखने मिलता है। यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो बंद होने के बाद ऐसा कुछ लुक। इस वेरिएंट की वारंटी पीरियड की बात करें तो दो साल की आपको वारंटी मिलती है पचास हज़ार किलोमीटर के साथ में। अप टू चाहे तो आप एक्सटेंड भी करवा सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करेगा। ऊपर से रूफ कुछ ऐसी देखने मिलती है रूफ रेल के साथ में। और अब कार के कैबिन के अंदर चलते हैं, फिर कार के इंटीरियर की बात करते हैं। कार का डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने में मिलता है। इसके इंटीरियर कलर की बात करें तो ब्लैक एंड बेज के अंदर मिलता है। कुछ कुछ पैनल पे जैसे यहाँ एसी वेंट्स हो गया, आपके डोर लीवर हो गए, इन पे आपको सिल्वर फिनिश यूज़ करी गई है। यहाँ पे आईआरएम की बात करें तो ये मैनुअल एडजस्टेबल मिलता है, कुछ इस टाइप से आप कर सकते हैं। यहाँ कैबिन के लिए आपको लाइट मिल जाती है, जैसे पर्टिकुलर अभी ऑफ है, यहाँ पे डोर के लिए मिलता है और पर्टिकुलर ऑन करने के लिए मिलता है। ये आपको एलईडी लाइट मिल जाती है। यहाँ पे मिलता है आपको वेंटी मिरर और इस साइड आपको ग्रैब हैंडल देखने के लिए मिलता है। और इस साइड मिल जाता है आपको टोल रिसीव के लिए और यहाँ पे आपको मिलता है वॉइस कमांड के लिए माइक। यहाँ एट इंच की आपको टच स्क्रीन मिल जाती है, जिसके अंदर आपको एप्पल कार प्ले, एंड्रॉइड ऑटो मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, एफएम और रेडियो मिल जाता है और ऑक्स के लिए मिल जाता है। जस्ट नीचे यहाँ मिलता है आपको हैजार्ड लाइट के लिए कंट्रोल, डिफोगर के लिए मिलता है, कार को लॉक और अनलॉक के लिए मिलता है। यहाँ पे ट्रैक्शन ऑफ जैसे करेंगे आप, यहाँ पे क्लस्टर के अंदर भी देखने मिलता है। तो ये बटन आपको ट्रैक्शन ऑफ और ऑन करने के लिए मिलता है। यहाँ पे आपको मैनुअल एडजस्टेबल एसी के कंट्रोल मिल जाते हैं, जिसके अंदर आपको टेम्परेचर अपने हिसाब से सेट करने के लिए मिलता है। एसी को ऑन और ऑफ के लिए मिल जाता है। जैसे आप ऑन करेंगे तो इसके अंदर लाइट चालू हो जाएगी, ऑफ करेंगे तो ये ऑफ की लाइट हो जाएगी, यानी लाइट ये बंद हो जाएगी। यहाँ पे आपको फैन की स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए मिलता है। अगर सर्कुलेशन ऑन और ऑफ करना है तो यहाँ पे नीचे साइड में से लीवर को आपको ऊपर नीचे करना पड़ेगा, यहाँ की फैन की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे आपको मिल जाता है कंट्रोल, जिसके अंदर आपको पैर पे हवा चाहिए, मुंह पे हवा चाहिए, डिफोगर ऑन करना है या फिर पैर पे हवा और मुंह पे हवा दोनों चाहिए तो उसके लिए कंट्रोल यहाँ मिल जाता है। यहाँ आपको दो ग्लव बॉक्स मिल जाते हैं, एक के लिए आपको यहाँ मिलता है जिससे आप ओपन कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, और एक के लिए आपको यहाँ मिलता है। तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको स्पेस मिल जाता है। कार की मैनुअल डायरी और फर्स्ट एड किट भी आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। इस साइड मिल जाता है आपको स्पीकर के लिए प्लेसमेंट, वन लीटर की बोतल रह सकते हैं, विंडोज़ के लिए कंट्रोल मिल जाते हैं, ओ आर एम साइड में ऐसे कुछ देखने के लिए मिलता है। तो इस वेरिएंट की मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ सेफ्टी वाइज फीचर्स की। तो इस वेरिएंट के अंदर आपको चार एयरबैग देखने मिलते हैं, सीट बेल्ट वार्निंग देखने को मिल जाती है। इसके अंदर ब्रेकिंग एंड ट्रैक्शन की बात करें तो कार के अंदर आपको एबीएस मिलता है, ईबीडी मिलता है, ईएसपी मिल जाता है, electronic stability program, brake assist मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है और हिल डिसेंट कंट्रोल मिल जाता है। इस टाइप के आपको सेफ्टी वाइज फीचर मिल जाते हैं और आपको यहाँ टायर प्रेशर मॉनिटर जो है क्लस्टर के अंदर देखने के लिए मिलता है। और बात करें तो यहाँ पे सीट जो मैंने है पूरी पीछे कर रखी है, तो यहाँ देख सकते हैं नी रूम मुझे बहुत अच्छा खासा मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। थाई सपोर्ट अच्छा खासा मिल रहा है, हेडरूम भी मुझे अच्छा खासा मिल रहा है। यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप के लिए बटन मिलता है, यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जर मिल जाता है, इसको ऑन और ऑफ करने के लिए भी आपको मिल जाता है। जैसे आप इसको ऑफ करेंगे लाइट ऑफ हो जाएगी और ऑन करेंगे तो यहाँ लाइट ऑन हो जाएगी। यहाँ टाइप ए आपको ऑक्स के लिए देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे मिलता है आपको फाइव स्पीड का मैनुअल Transmission. इसके रिवर्स कैमरे की क्वालिटी चेक करा देता हूँ मैं आपको।
ऐसे कुछ करके आपको रिवर्स कैमरा इसका एंगेज करना पड़ेगा, यानी रिवर्स गियर। तो कैमरे क्वालिटी कुछ ऐसे देखने मिलती है। यहाँ पे आपको मिल जाता है इसके अंदर ये जो गाइडेंस है, इसको ऑन और ऑफ करने के लिए, ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए, कलर अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती है। यहाँ पे आपको सॉफ्ट लेदर का यूज़ करा गया है गियर बॉक्स पे। यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है दो कप होल्डर के। यहाँ पे इसे चाबी रख सकते हैं, चाहे तो छोटा मोटा सामान और रख सकते हैं। हैंड ब्रेक के लिए प्लेसमेंट मिल जाती है। यहाँ पे आपको एक बॉक्स मिलता है, ये भी इसके अंदर आपको कूल मिल जाएगा, यहाँ से हवा आती है। तो अगर आपको पानी की बोतल छोटी मोटी ठंडी करनी हो या फिर आपकी कोल्ड ड्रिंक, तो आप इसके अंदर रख के ठंडी भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पीछे वाले एसी वेंट्स के लिए फैन की स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए बटन दे रखा है। इधर वाली सीट मिलती है आपको फोर वे एडजस्ट और मेरी साइड वाली मिलती है सिक्स वे एडजस्ट। तो ये आपके लिए अप एंड डाउन रिक्लाइन के लिए और आगे पीछे करने के लिए मिल जाती है। ये खाली आपको आगे पीछे और रिक्लाइन के लिए मिलती है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट फ्रंट पे नहीं मिलते। इसके स्टीयरिंग व्हील से बात करें तो स्टीयरिंग व्हील के अंदर आपको मिल जाता है टिल्ट के लिए, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता है। यहाँ साइड में आपको रबड़ी ग्रिप मिलती है। इधर आपको फ्रंट वाइपर कंट्रोल मिल जाती है रियर के साथ में। इधर मिल जाता है आपको लाइट के लिए कंट्रोल, जिसके अंदर आपको ऑन करनी है, ऑफ करनी है, या फिर आपको हाई बीम ऑन करनी है और इंडिकेटर ऑन करनी है, उसके लिए कंट्रोल यहाँ मिल जाते हैं। या Renault का लोगो मिलता है, या इंफोटेनमेंट के लिए बटन मिल जाते हैं, जैसे आपको प्लस माइनस के लिए वॉल्यूम के लिए मिलता है, सॉन्ग चेंज करने के लिए, मोड के लिए मिलता है और वॉइस कमांड के लिए मिल जाता है, फोन उठाने, काटने और म्यूट के लिए। यहाँ पे आपको सोर्स के लिए मिलता है, जिसके अंदर आप ऐड करते हैं, जैसे आपको एप्पल कार पर एंड्रॉइड ऑटो चलाना है, ब्लूटूथ कनेक्ट करना है, उसके लिए सोर्स के लिए काम आएगा। यहाँ पे एमआईडी क्लस्टर के लिए मिल जाता है आपको, बैक जाने के लिए, फाइल के लिए मिल जाता है। इसके अंदर जैसे फाइल आप ओपन करेंगे तो कुछ इस टाइप से आपको करना पड़ेगा इस बटन से, और यहाँ अप एंड डाउन के लिए मिल जाता है कुछ इस टाइप से, और ओके करके आप फाइल के अंदर जा सकते हैं। क्लस्टर की बात करें तो फुल्ली डिजिटल मिलता है। ये क्लस्टर आपको क्या क्या ऑफर करता है, जैसे अभी ट्रैक्शन मैंने ऑफ करेगा तो उसके लिए आपको लाइट देखने मिलती है, इंडिकेटर लाइट देखने को मिलती है, इसके अंदर हैंड ब्रेक लगा हो तो उसके लिए लाइट देखने मिलती है, सीट बेल्ट के लिए भी आपको यहाँ लाइट देखने मिलती है। इस साइड मिल जाता है आपको यहाँ पे फ्यूल के लेवल देखने के लिए, इधर मिल जाता है टेम्परेचर लेवल देखने के लिए। यहाँ पे आपको डिजिटल स्पीड देखने मिलती है, डिजिटल ही आपको यहाँ पे देखने मिलता है, ये स्पीड ट्वेंटी फोर्टी ये सारी डिजिटल देखने के लिए मिलती है। इधर आपको यहाँ पे एग्जैक्ट किलोमीटर देखने मिल जाएगा, जैसे यहाँ पे अभी ट्रैक्शन ऑफ है वो देखने के लिए मिलता है, डिस्टेंस टू एम्प्टी देखने के लिए मिल जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ इसको ऑपरेट करके। जैसे आप इसको यहाँ पे करेंगे फाइल को तो यहाँ पे आपको फ्यूल इकोनॉमी आ जाएगा और नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे फ्यूल हिस्ट्री ये सारी चीज़ें आ जाएगी, और इसको आगे करेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रिप ए ट्रिप बी देखने के लिए मिलता है, और आगे करेंगे तो यहाँ पे टायर प्रेशर मॉनिटर आ जाएगा, और आगे करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्विस के लिए आ जाएगा अलर्ट, और यहाँ पे आपको डायमेंशन कंट्रोल ये सारी चीज़ें ऑन ऑफ करनी है, टेक अ ब्रेक वाला भी ऑफ करना है, क्योंकि इसके अंदर आपको मिलता है, मान लीजिए चार सौ पाँच सौ किलोमीटर चलाते हैं तो यहाँ पे आपको इसके अंदर दिख जाता है कि आपको ब्रेक लेने की ज़रूरत है, आपने काफ़ी देर गाड़ी चला ली। तो यहाँ पे स्पीड ये सारी चीज़ें मिल जाती है, बैक जाने के लिए ऐसे कुछ मिल जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको वापस बैक जाना हो तो ऐसे बटन दबा के जा सकते हैं ईजिली। और यहाँ पे आपको distance to M T R P M के लिए देखने के लिए मिल जाता है, ये सारी चीज़ें मिल जाती है डिजिटल ही। यहाँ पे सीट बेल्ट वार्निंग ये सारी चीज़ें मिल जाएगी, बहुत अच्छी बात है क्योंकि इसके अंदर ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कवर हो चुकी है आपको इस वेरिएंट के अंदर। इतने कम पैसे के अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाती है तो आपको और क्या चाहिए। इधर साइड ओआरवीएम देख सकते हैं। अब बात करें कंट्रोल की तो यहाँ पे वन टच ड्राइवर साइड मिल जाता है डाउन के लिए, और आपके लिए मिल जाता है। इलेक्ट्रिक अगर एडजस्ट करने हैं आपको मिरर तो ऐसे देख सकते हैं, मैं राइट वाला आपको करके दिखा देता हूँ, कुछ इस टाइप से आपको घुमाना है तो ईजिली आपको हाँ सॉरी यहाँ पे मीडियम बीच में था, राइट में जैसे आप घुमाएंगे तो इस टाइप से आप मिरर को एडजस्ट कर सकते हैं। और इसको फोल्ड करना है तो इसको खाली कुछ नहीं, ऐसे घुमाना है आपको इस साइड, तो ये फोल्ड हो जाएगा कुछ इस टाइप से। और अनफोल्ड करना है तो वापस इसको घुमाना है तो ये अनफोल्ड हो जाएगा। यहाँ पे मिल जाते हैं बाकी विंडो से कंट्रोल नॉर्मल, पीछे वाले विंडो को लॉक करने के लिए यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है। और इधर आपको स्पीकर प्लेसमेंट मिलती है, वन लीटर की बोतल के लिए स्पेस मिल जाता है। इसका डोर बंद करते हैं, थर्ड कुछ ऐसा मिलता है आपको। और यहाँ एसी वेंट्स पे यहाँ पे क्रोम भी यूज़ करा गया आपको। ओवरऑल डैशबोर्ड काफ़ी नीट एंड क्लीन मिल जाता है इस प्राइस पॉइंट के अंदर। स्पेस आपको फ्रंट में अच्छा खासा मिल जाता है। सारी चीज़ें मैंने ऑलमोस्ट कवर कर दी। एक चीज़ और है इसके अंदर, अगर आपके लाइट के लेवल सेट करने हैं तो उसके लिए कंट्रोल यहाँ मिलता है और इधर मिलता है आपको फ्यूल टैंक ओपन करने के लिए। अब चलते हैं इसकी बीच वाली सीट पे। कार की मिडल सीट पे मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे नी रूम मुझे ओके ओके है, थाई सपोर्ट मुझे अच्छा खासा मिल रहा है, हेडरूम भी मुझे अच्छा खासा मिल रहा है। अगर किसी की हाइट सिक्स फाइव रहेगी तो ये सीट पूरी पीछे रहने वाली है कुछ इस टाइप से, तो यहाँ पे आपको नी रूम थोड़ा कम मिलेगा। अगर मेरी हाइट जैसे फाइव इलेवन है तो मैं उस हिसाब से इसको करता हूँ तो मुझे यहाँ नी रूम थोड़ा ज़्यादा मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मैगजीन होल्डर मिल जाता है। एक चीज़ बताना भूल गया था, आपको ड्राइवर साइड यहाँ पे आर्मरेस्ट भी देखने के लिए मिलता है। इधर भी आपको मैगजीन होल्डर के लिए मिल जाता है। स्पीकर रिप्लेसमेंट यहाँ मिलती है, वन लीटर की बोतल की स्पेस है, विंडोज़ के लिए कंट्रोल है, साइड विंडोज़ एरिया देख सकते हैं मिडल वाले, और यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है। इधर भी आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है। एसी वेंट्स के लिए आपको यहाँ देखने मिलता है। स्पीकर रिप्लेसमेंट, वन लीटर की बोतल के लिए स्पेस, विंडोज़ के लिए कंट्रोल, और यहाँ पे आप जैसे इसको नीचे करेंगे तो कार की लॉक हो जाएगी, और ऐसे ही करेंगे तो ये अनलॉक भी हो जाएगी अगर मैनुअली आपको ऑपरेट करना है तो। तो ये बात करें, सीट मिलती है ये वाली आपको सिक्सटी फोर्टी के स्प्लिट के साथ में। ये आपको सिक्स वे एडजस्ट मिल जाती है जिसके अंदर आपको आगे पीछे करने के लिए मिल जाता है। जैसे मैंने ये सीट पूरी आगे कर रखी है और ये पूरी पीछे है, तो ये आपको आगे पीछे रिक्लाइन के लिए मिल जाती है। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं जो आपको एक इधर मिलता है और एक इधर मिलता है, बीच वाले के लिए नहीं मिलता। दो आपको सीट बेल्ट पॉइंट मिल जाता है, सेंटर वाले के लिए आपको बीच वाले के लिए ये नॉर्मल देखने के लिए मिलता है। सीट आपको ये रिक्लाइन के लिए मिल जाती है। मैं आपको रिक्लाइन करके और दिखा देता हूँ, इसको पूरा एक बार पीछे करके, तो ऐसे करके आप इसको पूरा रिक्लाइन भी कर सकते हो और ऐसे अप रहने वाली है। तो मेरे हिसाब से अगर किसी की हाइट सिक्स थ्री या सिक्स फीट भी होगी वो भी इसके अंदर बीच, बीच वाली सीट पे आराम से बैठ सकता है। चढ़ने उतरने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पे एक ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है, ना के बराबर हम्प मिलता है। रियर से कार का डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने के लिए मिलता है। अब चलते हैं इसके इंजन की तरफ में। तो कार का हुड ओपन होने के बाद देख सकते हैं इंजन भी कुछ ऐसा देखने मिलता है। ऊपर साइड में यहाँ पे इंसुलेशन मिल जाता है। इंजन की बात करें तो बी एस सिक्स फेज टू वाला इंजन है, फ्रंट व्हील ड्राइव के साथ में। इंजन की बात करें तो वन थाउजेंड सीसी का इंजन मिलता है 3 सिलेंडर के साथ में, जो पावर प्रोड्यूस करता है seventy one B H P. Torque की बात करें तो ninety six newton metre torque produce करता है। एवरेज की बात करें तो आराम से इसके अंदर आप 19 प्लस का एवरेज निकाल सकते हैं। ये हाईवे का एवरेज है, ए आर आई ने सर्टिफाइड दिया है इसको। अगर सिटी के अंदर निकालेंगे तो आप वही 13 से 15 के बीच का एवरेज निकाल सकते हैं। ये मेनली आपके चलाने पर डिपेंड करता है।
ओवरऑल इंजन भी कुछ ऐसा देखने के लिए मिल जाता है। इंजन जो है ये 5 स्पीड मैनुअल Transmission के अंदर है। हुड को करते हैं बंद, फिर कार की एक्स शोरूम प्राइस की बात करते हैं। तो अब बात करते हैं कार के एक्स शोरूम प्राइस की। तो all new Renault Triber RXZ manual transmission की आपको एक्स शोरूम प्राइस मिलती है eight lakh twenty two thousand five hundred rupees ex showroom Jaipur Rajasthan के अंदर। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो को अपन यहीं एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।